चित्र में आप देख सकते हैं एक संख्या रेखा है, इंग्लिश में इसे नंबर लाइन कहते हैं और इस पर संख्या को निरूपित किया जाता है, संख्या को इस पर लिखा जाता है। सबसे पहले केंद्र में, मिडिल में ज़ीरो को लिखेंगे और राइट साइड में इक्वल डिस्टेंसेस पे one two three four right side में। यहाँ पे वन टू थ्री फोर लिखने का मतलब उसका साइन जो है वो है प्लस, जिसे दर्शाया नहीं जाता है, हम लोग समझ लेते हैं। So we understand that one two three four five six are positive, plus sign is not displayed on the graph, it is understandable. Whereas on the left side, zero के लेफ्ट में जाएं तो निगेटिव साइन रहेगा, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, इस तरह से। और ये संख्या रेखा दोनों तरफ, राइट की तरफ भी बढ़ सकती है अनंत तक और लेफ्ट की तरफ भी बढ़ सकता है अनंत तक। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है नंबर लाइन का, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसमें जानना है। इससे हम बहुत सारे इन्फ्रेंसेस निकाल सकते हैं। जैसे हम लोग देखेंगे कि एक दो तीन चार आगे बढ़ने पे संख्या बढ़ता है, इसका मतलब ये हुआ कि नंबर लाइन पे राइट साइड पे नंबर इंक्रीज करता है और लेफ्ट साइड में डिक्रीज करता है। जैसे टू जो है थ्री से कम है, two is less than three because two is on the left side of three. इसी तरह थ्री और फोर में फोर बड़ा है थ्री से, क्योंकि four is on the right side of three. तो इससे हम लोग कह सकते हैं कि राइट साइड में संख्या का मान बढ़ता है जबकि लेफ्ट साइड में घटता है। घटते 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 प्लस में रहा तो ये घटते घटते जीरो हो जाएगा, जीरो के बाद माइनस वन। इसी तरह जीरो और माइनस वन में से जीरो बड़ा है और माइनस वन छोटा है, क्योंकि राइट साइड वाला हमेशा बड़ा होता है। यदि दूसरा नंबर निगेटिव दो नंबर ले ले, माइनस फाइव और माइनस फोर, ऐसे फोर और फाइव में से फाइव बड़ा होता है, फोर छोटा होता है, लेकिन निगेटिव जब हो जाए जैसे माइनस फाइव माइनस फोर, तो माइनस फोर बड़ा होगा माइनस फाइव छोटा, क्योंकि राइट साइड वाला माइनस फोर राइट साइड में है माइनस फाइव का, तो ये बड़ा होगा। आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। धन्यवाद।